Welcome back दोस्तों, आप सभी को आपके अपने YouTube channel ABC BHANDARA पर स्वागत है। इस वीडियो में speedy रिवाइज your self का
सेट नंबर 110 देखेंगे।
जो आपके एग्जाम के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण हो सकता है। तो फ्रेंड स्टार्ट करते हैं। जब कोई बाहरी पदार्थ मानव रुधिर प्रणाली में प्रविष्ट होता है तो प्रतिक्रिया कौन प्रारंभ करता है? सही उत्तर इसका हो जाएगा W B C option B. कौन सा रक्त समूह सर्वग्राही है? यह A B option B option D हो जाएगा। निम्न रक्त वर्ग सार्वत्रिक दाता होता है, ऑप्शन बी वो हो जाता है सर्वदाता और ए बी सर्वग्राही होता है। यूनिवर्सल डोनर और यूनिवर्सल रिसेप्टर, ए बी को यूनिवर्सल रिसेप्टर कहा जाता है और ब्लड ग्रुप ओ को यूनिवर्सल डोनर कहा जाता है, सर्वदाता। अगला प्रश्न है, यदि किसी पुरुष का रक्त वर्ग ए बी हो तो हो तथा महिला का रक्त वर्ग बी हो तो उनकी संतानों में निम्नलिखित में से कौन सा रक्त वर्ग उपस्थित नहीं हो सकता है? सही उत्तर इसका हो जाएगा ओ ऑप्शन डी। अगला प्रश्न है, यदि पिता का रक्त वर्ग ए है और माता का रक्त वर्ग ओ है तो बताइए कि उनके पुत्र का कौन सा रक्त वर्ग हो सकता है? तो यह ओ हो सकता है, ऑप्शन सी। रुधिर वर्ग बी वाला व्यक्ति निरापद कौन से रुधिर वर्ग के उप व्यक्तियों को रक्तदान दे सकता है? सही उत्तर इसका हो जाएगा बी और ए बी को, ऑप्शन डी। अगला प्रश्न है, सेरेब्रम किससे संबंधित है? तो ये मस्तिष्क से संबंधित है, ऑप्शन इसका सी हो जाएगा राइट आंसर। मनुष्य के मस्तिष्क का सबसे बड़ा भाग है प्रमस्तिष्क, ऑप्शन सी। मानव शरीर की मानव शरीर की किन कोशिकाओं में सबसे कम पुनर्योजन शक्ति होती है? सही उत्तर इसका हो जाएगा मस्तिष्क कोशिकाओं में, ऑप्शन ए। अगला प्रश्न है, मनुष्य में मेरुदंड से कितनी जोड़ी तंत्रिका निकाली जाती है? सही उत्तर इसका हो जाएगा इकतीस, ऑप्शन सी। अगला प्रश्न है, प्रतिवर्ती क्रियाओं का नियंत्रण केंद्र कहाँ पर है? यह है कशेरुक रज्जु में, ऑप्शन सी। अगला प्रश्न है, ऑक्सीजन की उपस्थिति में सुक्रोज का सी ओ टू एवं जल में ऊर्जा निर्मुक्त होने के साथ पूर्ण रूपांतरण होने को कहते हैं, वायु शोषण कहा जाता है, ऑप्शन इसका ए राइट आंसर हो जाएगा। हमारी छोड़ी हुई सांस की हवा में सी ओ टू की मात्रा लगभग कितनी होती है? सही उत्तर इसका है चार प्रतिशत, ऑप्शन ए। अगला प्रश्न है, क्रेब्स चक्र में किसका संश्लेषण होता है? सही उत्तर इसका हो जाएगा पायरुविक अम्ल, ऑप्शन बी।
नेफ्रॉन किससे संबंधित है? सही उत्तर इसका हो जाएगा वृक्क से, ऑप्शन सी। अगला प्रश्न है, अपोहन डायलिसिस का प्रयोग किस क्रिया को पूरा करने के लिए होता है? तो यह होता है वृक्क, ऑप्शन डी। अगला प्रश्न है, निषेचन की क्रिया कहाँ होती है? अंडवाहिनी में, ऑप्शन बी। अगला प्रश्न है, गर्भाशय में शिशु के विकास की जानकारी हेतु किसका प्रयोग किया जाता है? सही उत्तर इसका हो जाएगा अल्ट्रासाउंड, ऑप्शन सी। अगला प्रश्न है, भ्रूण के विकास के लिए निम्नलिखित में से किस अंग के द्वारा खाद्य की पूर्ति की जाती है? सही उत्तर इसका हो जाएगा बीजांडसन, ऑप्शन इसका बी। अगला प्रश्न है, स्त्रियों की नसबंदी को कहा जाता है? सही उत्तर इसका हो जाएगा ट्यूबेक्टोमी, ऑप्शन इसका बी हो जाएगा करेक्ट आंसर। निम्नलिखित में से कौन एक ग्रंथि नहीं है? जठर, ऑप्शन बी। मानव शरीर की किस ग्रंथि को मास्टर ग्रंथि कहा जाता है? सही उत्तर इसका हो जाएगा पीयूष ग्रंथि को, ऑप्शन सी। अगला प्रश्न है, मनुष्य के शरीर की सबसे छोटी ग्रंथि है? पिट्यूटरी, ऑप्शन इसका सी हो जाएगा करेक्ट आंसर। गाय और भैंस के थनों से दूध उतारने के लिए किस हार्मोन की सुई लगाई जाती है? सही उत्तर इसका हो जाएगा ऑक्सीटोसिन, ऑप्शन बी। थायराइड ग्रंथि से थायरॉक्सिन स्रावित करने के लिए उत्तेजित करने वाला अंतःस्रावी हार्मोन कौन सा है? सही उत्तर इसका हो जाएगा T S H, option A. निम्नलिखित में से किसकी कुछ संक्रिय संक्रिया के कारण मानव शरीर में मिक्सीडीमा मिक्सीडीमा होता है? सही उत्तर इसका हो जाएगा अवटु ग्रंथि, ऑप्शन डी। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित हार्मोन में से किसमें आयोडीन होता है? सही उत्तर इसका हो जाएगा थायरॉक्सिन, ऑप्शन ए। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी एक अंतःस्रावी ग्रंथि पीयूष ग्रंथि से स्वतंत्र कार्य कर सकती है? सही उत्तर इसका हो जाएगा परावटु, ऑप्शन डी। रक्तदाब का नियंत्रण कौन करता है? सही उत्तर इसका हो जाएगा अधिवृक्क, ऑप्शन ए। अगला प्रश्न है, जीवन रक्षक हार्मोन किस ग्रंथि से स्रावित होते हैं? सही उत्तर इसका हो जाएगा एड्रिनल, ऑप्शन ए। अगला प्रश्न है, इंसुलिन है एक प्रकार का है हार्मोन, ऑप्शन बी। प्रकाश वर्ष किसका इकाई है? सही उत्तर इसका हो जाएगा दूरी का, ऑप्शन ए। निम्नलिखित में से कौन सा एक हार्मोन है? सही उत्तर इसका हो जाएगा इंसुलिन, ऑप्शन सी। कौन सी ग्रंथि इंसुलिन निस्सारण के लिए उत्तरदायी है? तो यह अग्नाशय है, ऑप्शन डी हो जाएगा। आंख के किस भाग पर वस्तु का प्रतिबिंब बनता है? सही उत्तर इसका हो जाएगा रेटिना, ऑप्शन डी। मानव नेत्र में उपस्थित रेटिना में रंगों के विभेदन के लिए उपस्थित होते हैं। सही उत्तर इसका हो जाएगा कौन सा, ऑप्शन ए। अगला प्रश्न है, आइरिस का क्या कार्य है? तो यह पुतली के आकार को नियंत्रित करना, ऑप्शन इसका हो जाएगा सी।